अक्षय कुमार की नई फिल्म खेल खेल में एक दिलचस्प ट्विस्ट के साथ मज़ेदार कहानी लेकर आ रही फिल्म लग रही है। ये फिल्म भले ही कॉमेडी हो, लेकिन इसमें एक रियल सस्पेंस भी है और कहानी का ये एलिमेंट फिल्म को दिलचस्प बना रहा है। ट्रेलर में नजर आ रही कहानी के हिसाब से खेल खेल में तीन कपल्स की कहानी है। अक्षय कुमार, वानी कपूर, एमी विर्क, तापसी पन्नू और आदित्य सील प्रज्ञा जायसवाल आपस में दोस्त या रिलेटिव है। इनके लुक्स देखकर लग रहा है कि ये शायद किसी पार्टी के बाद साथ रुके हैं और बोर हो रहे हैं। इनके साथ फरदीन खान भी है, जो कहानी में अकेले सिंगल पुरुष नजर आ रहे हैं। ये सभी अपनी बोरियत दूर करने के लिए गेम खेलते हैं और तय करते हैं कि रात भर के लिए सभी के मोबाइल फ़ोन पब्लिक प्रॉपर्टी है, यानी किसी के भी फ़ोन पर जो मैसेज कॉल आएंगे वो सबको पता चलेंगे। और ये तो हम सब जानते ही है कि आज की डेट में किसी के वकील, डॉक्टर, सीए से भी ज़्यादा राज उनके मोबाइल में होते हैं। खेल खेल में के ट्रेलर में जहां किसी का मोबाइल एक कॉल गर्ल एजेंट से उनका कनेक्शन जोड़ रहा है, तो किसी का एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नजर आ रहा है। मगर ट्रेलर कहानी का कोई बड़ा ट्विस्ट भी छुपा रहा है। कहानी में एक खटकने वाली बात यह है कि फरदीन का किरदार ही सिंगल है और वो कहानी में अक्षय के अच्छे दोस्त नजर आ रहे हैं। इन्हीं दो मेल किरदारों की उम्र भी मैच हो रही है। क्या खेल खेल में का बड़ा ट्विस्ट अक्षय कुमार, वानी और फरदीन के बीच छिपा है? फिल्म को मुदस्सर एजाज ने डायरेक्ट किया है, जो इससे पहले हैप्पी भाग जाएंगे और पति पत्नी वो जैसे फिल्म बना चुके हैं।